आज इस वीडियो में हम बात करेंगे साइतामा कॉइन के बारे में। साइतामा को लेके बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं और काफ़ी टाइम से इस कॉइन की कोई अपडेट नहीं आई, क्योंकि अगर आप देखेंगे जनवरी मंथ के अंदर साइतामास्क वॉलेट को जब लॉन्च किया गया था, लॉन्च तो पहले ही कर दिया गया था, लेकिन जब अवेलेबल हो गया था साइतामास्क वॉलेट और कहीं ना कहीं उस उस लॉन्च के वक्त जो है इस कॉइन के अंदर काफ़ी अच्छा पंप आया था, 55% का जो है इंक्रीज आया था उस टाइम पे। और साइतामास्क वॉलेट तो आ चुका है और अगर आप देखेंगे इस कॉइन की जो वैल्यू है काफ़ी ड्रॉप हुई है। आप देख रहे हो दिसंबर में मार्केट क्रैश हुआ, जनवरी में और नीचे गया, तो इस कॉइन के प्राइस में भी बहुत जो है नमी आई है और काफ़ी नीचे चल रहा है प्राइस। और अगर आप देखेंगे प्राइस वैल्यू एक रुपये से बेहद कम है, सेवन जीरो प्राइस में आ रही है साइतामा के। और ये कुछ प्राइस एक्शन चल रहे हैं, तीन लाख तीस हज़ार के करीब इसके होल्डर हैं और काफ़ी अच्छा नंबर हो गया होल्डर्स का। और इस साल अगर अच्छे मूवमेंट दिखाता है तो आठ लाख दस लाख ये जो नंबर है ना, जो बड़े बड़े मीम कॉइन्स आज जिस लेवल पे पहुंच चुके हैं, तो ये कॉइन्स भी पहुंचते हुए फ्यूचर में दिख सकते हैं। लेकिन क्या कुछ अपडेट आ रही है साइतामा को लेके वो आपके साथ शेयर करते हैं। इन्होंने अपना रोड मैप शेयर किया था 2022 में क्या कुछ लेके आएंगे, 2023 का क्या रोड मैप है, सब चीज़ें शेयर की थी। लेकिन अब ये तैयारी कर रहे हैं मार्च के अंदर अपनी जो है एनएफटी मार्केट प्लेस लेके आ रहे हैं। जी हाँ, फैंग इसको नाम दिया गया है और फेरिशियस जो है इसका नाम आर्ट्स मार्केट प्लेस रखा गया है। और ये जो एनएफटी मार्केट प्लेस है मार्च 2022 के अंदर लेके आ रहे हैं। और कहीं ना कहीं मार्च में ना crypto एक्सपो इवेंट है और उसके अंदर साइतामा जो है परफॉर्म मतलब पार्टिसिपेट करने वाला है। तो कहीं ना कहीं इवेंट भी है, एक अच्छा इवेंट है cryptocurrency की दुनिया में, मतलब cryptocurrency वर्ल्ड के लिए वर्ल्ड के लिए अच्छा इवेंट है crypto एक्सपो। और साइतामा भी उसमें पार्टिसिपेट करेगा और साथ के साथ अपनी जो है एनएफटी मार्केट प्लेस को भी है लॉन्च करेगा मार्च 2022 के अंदर। तो जैसा कि हमने देखा साइतामास्क वॉलेट आया तो कितना अच्छा स्पाइक लिया साइतामा कॉइन ने। तो ये एनएफटी मार्केट प्लेस भी साइतामा के प्राइस में थोड़ा सा जो हमको इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। अगर आपके पास साइतामा कॉइन है तो आप इस होल्ड करके रखें, ठीक है, वेट करें एनएफटी का जो लेके आ रहे हैं, और आगे जो अपडेट रहेगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। और अगर आप साइतामा को खरीदना चाहते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग नए हैं, अगर आप खरीदना चाहते हो तो सबसे पहले तो आपकी रिसर्च जो है वो ज़रूरी है, आप रिसर्च करो। और अगर आप खरीदना भी चाहते हो तो थोड़ा सा भी आप इन्वेस्टमेंट करोगे, हंड्रेड फाइव हंड्रेड इतना भी इनफ है, ठीक है। बहुत सारे कॉइन्स आपको मिल जाएंगे क्योंकि इथीरियम चेन के ऊपर ये काम करता है और बहुत इंडियन एक्सचेंजेस पे भी लिस्ट हुआ था, मैंने हमने आपको अपडेट दिया था। तो जिन जिन एक्सचेंजेस पे अवेलेबल है आप चेक कर सकते हो, वहां से आप इसको खरीद सकते हो। और साथ के साथ नहीं तो आप uniswap के जरिए ट्रस्ट वॉलेट में भी खरीद सकते हो क्योंकि इथीरियम चेन पे काम करता है। तो ये एक सबसे बड़ी अपडेट थी साइतामा कॉइन को लेके कि एनएफटी मार्केट प्लेस जो है अपना खुद का लेके आ रहे हैं। आ, कल हमने लूफी का आपको अपडेट दिया था, वो भी लेके आ रहा है, और अब जो है साइतामा भी अपना एनएफटी मार्केट प्लेस आ रहा है। तो दोनों का एक साथ अपडेट आया तो कुछ ना कुछ कनेक्शन जो है हो सकता है दोनों का। लेकिन ठीक है, एनएफटी लेके आ रहे हैं, मार्केट प्लेस लेके आ रहे हैं, क्योंकि एनएफटी का क्रेज हमने 2021 में भी देखा है और 2022 में भी चल रहा है क्रेज, है ना, पूरा क्रेज है। तो आगे जो अपडेट रहेगी साइतामा को लेके आपके साथ शेयर करते रहेंगे। Telegram Channel का लिंक है नीचे, वहाँ भी हम अपडेट जो है करते रहते हैं। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर कर देना। किसी भी crypto या साइतामा के अंदर इन्वेस्ट करने से पहले खुद से रिसर्च कर लेना, वो बेहद ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।